दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप Agoda Se Flight Ticket Kaise Book कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी Agoda App Se Flight Ticket Booking करना चाहते हो तो आज मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको प्ले स्टोर से अगोडा ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद सिंपली इस ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करते ही दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी से आपको जो इसमें आपको अपना अकाउंट बना लेना है, या फिर गाइस अपने गूगल से या फिर फेसबुक से भी आप लॉगिन हो सकते हो। तो गाइस मैंने यहाँ पर अपने जो है आईडी से, गूगल आईडी से यहाँ पर मैंने लॉगिन कर लिया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। Agoda Se Flight Ticket Book करने के लिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन में फ़्लाइट का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले फ़्लाइट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप फ्लाइट पर क्लिक करोगे इसके बाद दोस्तों आपको वन वे और राउंड ट्रिप का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप जो है सिर्फ जाने की या फिर आने की टिकट बुक करना चाहते हो तो आप वन वे सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको जाने की या फिर आने की दोनों की टिकट बुक करनी है तो राउंड ट्रिप करेंगे। फिलहाल हम वन वे सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको फ्लाइंग फ्रॉम यहाँ पर क्लिक करने के बाद जहाँ से आप जो है टिकट बुक करना चाहते हो सिंपली यहाँ पर आपको उस सिटी को उसे आपको जो उस एयरपोर्ट को डालना है। तो फिलहाल मैं जो है अहमदाबाद यहाँ पर इस वाले एयरपोर्ट से टिकट बुक करना चाहता हूँ तो मैंने अहमदाबाद सेलेक्ट किया। इसके बाद फ्लाइंग टू में जहाँ तक कि आपको टिकट बुक करनी है उस यहाँ पर सिटी उस एयरपोर्ट को डालना है। तो फिलहाल मैंने पुणे एयरपोर्ट यहाँ पर चूज़ कर लिया। इसके बाद डेट पर क्लिक करने के बाद किस डेट पर आप टिकट बुक करना चाह रहे हो, यहाँ पर मैं जो है अप्रैल में यहाँ पर मैंने जो है थर्टीन अप्रैल यहाँ पर चूज़ कर लिया है। इसके बाद ओके ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको पैसेंजर और क्लास चूज़ करने का ऑप्शन है। पैसेंजर में दोस्तों आप जितनी टिकट बुक करनी चाहते हो, जैसे एडल्ट में मुझे एक टिकट बुक करनी है तो मैंने एक यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, और चिल्ड्रन अगर आप साथ में है तो उसे आप सेलेक्ट कर सकते हो। कोई इन्फेंट यानी दो ईयर्स के नीचे भी है तो यहाँ पर उसे भी चूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर क्लास की बात आती है, किस क्लास में टिकट बुक करनी है, इकोनॉमी, प्रीमियम इकोनॉमी, बिजनेस और फर्स्ट क्लास। तो फिलहाल हमें इकोनॉमी चूज़ करनी है। इसके बाद ओके ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सर्च ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपने जो डेट चूज़ करी है उस डेट अकॉर्डिंग सारी फ़्लाइट आपको शो करेगी। उस डेट पर जो है टाइम अकॉर्डिंग यहाँ पर सारी फ़्लाइट शो करी है। जिस भी टाइम पर आपको जो है फ़्लाइट बुक करनी है यहाँ पर आपको जो है अलग अलग यहाँ पर जो है फ़्लाइट की यहाँ पर आपको जो है अलग अलग फ़्लाइट यहाँ पर शो करेगी। जिस भी फ़्लाइट में आपको टिकट बुक करना है यहाँ पर उस फ़्लाइट को आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर इंडिगो है, स्पाइस जेट है, या इसके अलावा एयर इंडिया है, बहुत सारी अलग अलग फ़्लाइट यहाँ पर शो करी है। तो यहाँ पर अगर आप फिल्टर सेट करना चाहते हो तो फिल्टर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जो है प्राइस वाइज यहाँ पर आप फिल्टर कर सकते हो, अपने टाइमिंग अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल्टर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप जो है इस हिसाब से यहाँ पर फिल्टर करके आपको जो है शो करेगा। तो फिलहाल यहाँ पर मैं जो है इस टाइम पर ही मुझे जो है टिकट बुक करनी है तो इस वाली फ़्लाइट को ही मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इस पर हम क्लिक करेंगे।
इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जो भी सबसे चीपेस्ट फ़्लाइट होगी वो सबसे ऊपर आपको शो करेगी और फास्टेस्ट फ़्लाइट भी यहाँ पर नीचे की ओर शो करी है। तो फिलहाल हमें चीपेस्ट फ़्लाइट में ही हमें टिकट बुक करना, तो यहाँ पर हम बुक ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप बुक ऑप्शन पर क्लिक करोगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी डिटेल फिल करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। जहाँ पर दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर आपको जो अपनी फ़्लाइट है यहाँ पर आपको डिटेल शो करेगी। नीचे की ओर यहाँ पर पैसेंजर इन्फो में यहाँ पर क्रिएट न्यू पैसेंजर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप जिसके लिए टिकट बुक करें उसकी डिटेल आपको फिल करनी है। मेल फीमेल जो भी है वो सिलेक्ट करेंगे, first name, middle name, last name डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ। इसके बाद यहाँ पर आपको पासपोर्ट यहाँ पर शो करा है तो यहाँ पर गाइज आप कंट्री चूज़ करेंगे और कंट्री सेलेक्ट करने के बाद आपको इस ऑप्शन को टिक करने के बाद सेव पर आपको क्लिक करना है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर कॉन्टैक्ट इन्फो में आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, अपनी कंट्री डालनी है, मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है। इसके बाद यहाँ पर गाइस आपको जो है प्रमोशन कोड वगैरह है तो वो आप डाल सकते हो। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ डिस्काउंट वगैरह मिलेगा। इसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको पेमेंट का ऑप्शन शो करेगा, आपकी टिकट प्राइस रहेगी वो कितना आपको पे करना है वो आपको शो करेगा। तो यहाँ पर गाइस आप जिस भी तरीके से पेमेंट करना चाहते हो पेमेंट मेथड भी आपको नेक्स्ट पेज में शो करेगा। इससे पहले दोस्तों आपको चेकिंग बैग यहाँ पर शो करा है। यहाँ पर गाइस आपको जो है एडिशनल अगर आप जो है अगर आपके पास लगेज ज़्यादा है, अगर आप एक्स्ट्रा लगेज के लिए यहाँ पर जो है बढ़ाना चाहते हो यहाँ पर फाइव के जी या फिर टेन के जी, तो इसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना होगा। अगर आपका एडिशनल कोई नहीं है तो नो एडिशनल पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सीट सेलेक्ट करने का ऑप्शन है। यहाँ पर सीट सेलेक्ट करने के लिए दोस्तों इस पर क्लिक करना है और जो भी आप सीट सेलेक्ट करना चाहते हो सीट जो अपने अकॉर्डिंग आप जो है सिलेक्ट कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे ऊपर यहाँ पर जो है फ्री सीट आपको शो करी है, जैसे ब्लू कलर दिख रहा है यहाँ पर जो ब्लू वाली जो सीट है वो यहाँ पर फ्री है, जिन्हें आप फ्री में बुक कर सकते हो, एक्स्ट्रा पे आपको नहीं करना होगा। और जो ग्रीन में सीट शो करी है वो जो है थ्री डबल नाइन में आपको जो है यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो, यानी थ्री डबल नाइन आपको एक्स्ट्रा पे करना होगा। इसके बाद जो पर्पल कलर में जितनी सीटें शो करी है फोर डबल नाइन में आप इसे जो है बुक कर सकते हो। तो ये जो एक्स्ट्रा चार्ज है आप एक्स्ट्रा पे करना होगा अपने सीट के अकॉर्डिंग। इसके बाद यहाँ पर गाइस आपको जो है अपनी सीट सेलेक्ट करनी है, फिलहाल मैं फ्री वाले ही कर लेता हूँ। इसके बाद डन ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ये सेलेक्ट करने के बाद आपको जो नीचे की ओर आना और यहाँ पर गाइस आपको जो ट्रैवल प्रोडक्शन यहाँ पर मैं नो thanks कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको जो है कंटिन्यू पेमेंट पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपकी डिटेल सारी की सारी शो करेगी। यहाँ पर आपका जो है आपने जो पैसेंजर डिटेल वगैरह डाली है सारी कुछ यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके बाद पेमेंट का ऑप्शन है, यहाँ पर गाइस आप जो है अपने क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर card number, card on name, expiry date, saving number, name on bank, यहाँ पर इसके अलावा यूपीआई का भी ऑप्शन है, कार्ड से भी कर सकते हो पेमेंट और यूपीआई से भी कर सकते हो। इसके बाद कंप्लीट बुकिंग पर आपको क्लिक करना है। और दोस्तों जैसे आप अपना पेमेंट कंफर्म करोगे, अपना पेमेंट डालने के बाद पेमेंट डालते ही दोस्तों आपकी जो है टिकट बुक हो जाएगी और आपकी टिकट आपके मोबाइल नंबर और आपने जो ईमेल डाली है उस पर जो आपकी टिकट रिसीव हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप Agoda से Flight Ticket आप बुक कर सकते हो।